Thyroid की बीमारी में thyroid की गोली सही से लेना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपका तरीका सही नहीं है या आप उसमें कोई गलती कर रहे हैं या उसमें कोई भी प्रॉब्लम है तो आपकी दवाई आप पे कोई इफेक्ट नहीं करेगी और आपकी बीमारी भी ठीक नहीं होगी। तो मैं doctor Sushma Jadhav, consulting physician, और ये जो हमारा Health Savvy चैनल है इसके थ्रू हम लोग हर वीक एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे साइंटिफिक और रिलायबल सिंपल लैंग्वेज में इंफॉर्मेशन लेके आते हैं। इसलिए इस वीडियो को लाइक करना, बाकी लोगों के साथ शेयर करना और अगर आप पहली बार इस चैनल पे आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। साथ ही में नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाइए ताकि जब भी अगला वीडियो रिलीज होगा आप तक वो सही समय पे पहुंच जाएगा। तो आज हम लोग देखेंगे कि thyroid की बीमारी में thyroid की गोली लेने का सही तरीका क्या है। कॉमनली thyroid की दो तरह की बीमारियां होती है। एक होता है hypothyroidism, जिसमें thyroid अपने बॉडी में कम बन रहा है और इन लोगों में thyroid की गोली या thyroid hormone एक्सटर्नली देना पड़ता है। और दूसरी बीमारी है hyperthyroidism, जिसमें हमारे बॉडी में thyroid hormone बहुत ज़्यादा बन रहा है और इसलिए उस हार्मोन को कम करने के लिए या उसका इफेक्ट बॉडी पे से कम करने के लिए गोली लेनी पड़ती है। इन दोनों में सबसे कॉमन प्रॉब्लम होता है hypothyroidism. स्पेसिफिकली महिलाओं में ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा पाई जाती है। तो आज हम लोग उसी बीमारी के दवाइयों के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले तो जब आप अपनी जांच कराओगे और आप में उसमें कुछ एबनॉर्मलिटी या वैल्यू एबनॉर्मल आती है, doctor से कंसल्ट करके पहले ये कंफर्म करना चाहिए कि आपको thyroid की बीमारी है या नहीं है। अगर है तो कौन से टाइप की है और अगर hypothyroidism है तो आपको कौन से डोज की या कौन से मात्रा की दवाइयाँ चालू करनी पड़ेगी। Thyroid का जो डोज होता है वो माइक्रोग्राम में होता है, इसलिए उसके बारे में कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। आपको जो डोज है वो आपको याद से, ध्यान से वही डोज की दवाई लेनी है। कई बार मैंने देखा है कि पेशेंट गलती से अगर 25 माइक्रोग्राम की दवाई है तो वो लोग 125 माइक्रोग्राम की दवाई भी गलती से लेते रहते हैं। इसलिए जो आपका डोज है उसे ध्यान रखना और उसी डोज की मात्रा की दवाई लेना ज़रूरी है। दूसरी बात है कि जब भी आप मेडिकल से दवाई लोगे तो देख लेना कि वो दवाइयों की एक्सपायरी डेट क्या है। लगभग एक बॉटल में 100 टैबलेट्स आती है। अगर आप डेली एक डोज ले रहे हो तो वो एक बॉटल जो है वो आपको लगभग तीन महीने तक चली जाती है। अगर तीन महीने से पहले का अगर एक्सपायरी डेट है तो आपकी कुछ टैबलेट्स वेस्ट जा सकती है, इसलिए एक्सपायरी डेट चेक करना बहुत ज़रूरी है। तीसरी बात, thyroid के कई सारे ब्रांड से दवाई अवेलेबल रहती है, लेकिन उनका अंदर का जो कंटेंट है वो कॉमन रहता है, वो होता है लिवोथायरॉक्सिन। तो जब भी आप एक ब्रांड की दवाई ले रहे हो तो प्रिफरेबली हर बार उसी ब्रांड की दवाइयाँ लेते रहना बेहतर होता है। जब हम लोग ये दवाइयाँ घर लेके आते हैं तो वो ठंडी और सूखी जगह पे रखना बहुत ज़रूरी है। साथ ही में ऐसी हाइट पे रखना ताकि कोई भी बच्चा या कोई भी पेट एनिमल अगर घर पे हो तो उसके हाथ में नहीं आनी चाहिए या उसे वो अप्रोचेबल नहीं होनी चाहिए। और ऐसी एक सेफ जगह होती है हमारी अलमारी। अगला पॉइंट है कि ये दवाई जो होती है वो रोज़ लेनी ज़रूरी होती है।
थायराइड जो हार्मोन है हमारे बॉडी के हर एक फंक्शन के लिए ज़रूरी होता है और जब इसकी मात्रा कमी है तभी हम लोग ये थायराइड की गोली ले रहे हैं। तो हर दिन ये थायराइड की गोली लेना ज़रूरी है, तभी जाके ये दवाइयों का अच्छे से बॉडी पे असर होगा और हमें उससे फ़ायदा मिलेगा। कुछ प्रिपरेशंस आते हैं जो हफ्ते में एक बार लेने के होते हैं, लेकिन अगर वो प्रिपरेशन या वो टाइप की दवाई ले रहे हैं तो ही हफ्ते में एक बार आप दवाई ले सकते हैं। अदरवाइज बाकी सारे जो मैक्सिमम प्रिपरेशंस आते हैं, टाइप की दवाई आती है, वो डेली लेने की ही होती है। अगला पॉइंट आता है कि ये दवाई एग्जैक्टली कब लेनी चाहिए। दवाई सुबह उठने के बाद खाली पेट ये दवाई लेना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि उसी के वजह से ही उसका एब्जॉर्प्शन पूरी तरह से होता है और असर हमारे बॉडी पे अच्छे से होता है। तो जैसे ही आप सुबह उठोगे और ब्रश करोगे तो एक आधे ग्लास पानी के साथ वो आप थायराइड की गोली खाली पेट आपको लेना है। और गोली लेने के बाद लगभग आधे से पौन घंटे का गैप लेके ही आप चाय, कॉफ़ी, नाश्ता कर सकते हैं। अगर मानो आपको और कुछ ऐसी गोलियां चल रही है जो भी आपको खाली पेट ही लेने के लिए डॉक्टर ने सलाह दी है तो क्या करें? तो ऐसे सिनारियो में सबसे पहले आप थायराइड की गोली ले लें, उसके आधे घंटे के बाद आप जो बाकी खाली पेट वाली दवाइयाँ हैं वो ले लें और फिर उसके आधे से पौन घंटे बाद आप अपना खाना पीना नाश्ता कीजिए। थायराइड की गोली के साथ कोई भी और गोली मिक्स नहीं करनी है। अगर आप गलती से थायराइड की दवाई भूलते हैं तो क्या करेंगे? पहली बात तो ये बिल्कुल नहीं भूलना है, उसे आपका टू डू लिस्ट में लिखना है। या मैं बोलती हूँ पेशेंट्स को कि कहीं फ्रीज पे या कहीं आप जहाँ पे पानी रखते हो या जो सुबह उठने के बाद सबसे पहली चीज़ करते हो वहीं पे आप कहीं रिमाइंडर लिख के रखो ताकि आप वो दवाई ना भूलें। लेकिन अगर कभी गलती से भूल जाते हो तो जब भी दिन में याद आता है उस समय वो भूली हुई दवाई ले लेना, और अगर एक पूरे दिन भूल जाते हो तो नेक्स्ट दिन आप दो गोली साथ में ले सकते हो। लेकिन ध्यान रखें, मैंने ये जो आपको ऑप्शन बताया है ये आपको ऑप्शन डेली ऑप्शन में नहीं रखना है और इसे बार-बार होने से बचना है, क्योंकि अगर आप बार-बार दवाइयाँ भूलोगे तो आपका थायराइड लेवल कंट्रोल में नहीं आएगा और आप जब डॉक्टर को फॉलोअप करने जाओगे तो वो आपका डोज अननेसेसरीली बढ़ा सकते हैं। इसलिए रेगुलरली, सिंसियरली डेली दवाई लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी आखिरी पॉइंट, थायराइड ये जो बीमारी है स्पेसिफिकली हाइपोथायराइड, ये यूजुअली लाइफ लॉन्ग चलने वाली बीमारियां होती है। तो ऐसे समय पे आपको हर कुछ महीने में, प्रिफरेबली तीन से चार महीने में TSH नाम की टेस्ट करके आपका डोज एडजस्ट करना ज़रूरी है, क्योंकि आपका जो डोज है वो कुछ सिनारियों में चेंज हो जाता है। जैसे आपका वेट गेन हो गया या वेट लॉस हो गया, अगर कोई प्रेगनेंसी है, आपको कोई बीमारी है या अगर आपका एज बहुत बढ़ रहा है तो ऐसे सिनारियो में डोज चेंज हो जाता है। कई पेशेंट बिना जांच किए या अपने डॉक्टर से डोज एडजस्ट बिना करवाए सालों साल वही दवाइयाँ लेते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा गलत है, क्योंकि उससे ना आपको कोई फ़ायदा मिल रहा है, ना ही आपकी बीमारी किसी वे से कंट्रोल हो रही है।
तो अगर आपको आपके थायराइड का अच्छी तरह से ख्याल रखना है और अगर आप चाहते हो कि आपकी थायराइड की गोली आपको 100% यूज़फुल साबित हो, ये जो मैंने आज पॉइंट्स बताए वो याद में रखिए और प्लीज़ आपके साथ जो भी बाकी हाइपोथायराइड के पेशेंट है उनको भी वो शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इससे फ़ायदा हो जाए। हम लोग अगले हफ्ते फिर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ मिलने वाले हैं। Take care.